दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे 2005 में रिलीज़ हुई romantic mystery thriller movie Yakeen का, जिसकी लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं arjun rampal, priyanka chopra, अंकुर नायर, Kim Sharma, सुधांशु पांडे, saurabh shukla और अनंग देसाई। इसके अलावा इस फिल्म की कहानी लिखी है विक्रम भट्ट ने और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है गिरीश धमीजा ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं सुजीत कुमार सिंह। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो इस कहानी की शुरुआत होती है एक एक्सीडेंट से, जहां सिमर यानी priyanka chopra को इस हादसे में कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं होता और वो बच जाती है, मगर उसका हस्बैंड निखिल यानी arjun rampal की कंडीशन काफ़ी क्रिटिकल होती है और उसका पूरा चेहरा कांच के टुकड़ों की वजह से ख़राब हो जाता है। और सिर्फ यही नहीं, वो अपनी याददाश्त भी खो बैठता है, मगर सिमर हिम्मत नहीं हारती और अपने प्यार और फिजिकल ट्रीटमेंट के छः महीने के बाद वो निखिल को हॉस्पिटल से घर ले आती है। मगर निखिल, जिसे अपनी बीती हुई ज़िंदगी के बारे में कुछ भी नहीं पता, वो काफ़ी परेशान रहने लग जाता है। और फिर कहानी में ट्विस्ट आता है जब निखिल को उसके पुराने दोस्त से पता चलता है कि उसके सिमर के साथ कुछ अच्छे ताल्लुकात नहीं थे। और इस बात की तस्दीक होती है जब तानिया यानी Kim Sharma निखिल को सारी सच्चाई बताती है कि जिस रात इन दोनों का एक्सीडेंट हुआ था उस रात तो निखिल सिमर को तलाक देने वाला था। अब इसके आगे फिल्म की कहानी काफ़ी थ्रिलिंग हो जाती है, जहां अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट एंड टर्न्स हमें देखने को मिलते हैं। मगर देखना तो ये है कि आखिर उस रात ऐसा क्या हुआ था जो निखिल इतना प्यार करने वाली बीवी को तलाक देने वाला था। ये जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं। अब बात करें डायरेक्शन के बारे में तो नो डाउट गिरीश धमीजा ने अपनी डायरेक्शन से हमें टोटली इम्प्रेस कर दिया है और जिस तरह से उन्होंने इस स्टोरी को प्रेजेंट किया है वो वाकई में काबिल तारीफ़ बात है। और फिल्म का स्क्रीन प्ले भी काफ़ी यूनिक अंदाज में लिखा गया है, जहां फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ टोटली एक दूसरे से अलग हैं और यही चीज़ इस फिल्म को ख़ास बनाती है। फिल्म का फर्स्ट हाफ हमें शुरू से ही कहानी से जोड़ लेता है और हमें कहीं भी गेस करने नहीं देता कि आगे क्या होगा। और सेकंड हाफ थ्रिलिंग एलिमेंट्स और अप्स एंड डाउन्स के साथ लिखा गया है, जो काफ़ी इंगेजिंग है और फास्ट पेस्ड एक्सपीरियंस देता है। और फिल्म की मिस्ट्री की बात करें तो इस फिल्म की मिस्ट्री बिल्कुल ही अनप्रेडिक्टेबल है और मेरे ख्याल से 2005 में जब ऐसी मूवीज़ का इतना ख़ास ट्रेंड नहीं था तो उस टाइम पे इतनी अच्छी मिस्ट्री थ्रिलर मूवी बनाना वाकई में एक काबिल तारीफ़ बात है। अब बात करें डायलॉग्स की तो इस फिल्म में हमें काफ़ी शानदार डायलॉग सुनने को मिलते हैं जो काफ़ी अच्छे से लिखे गए हैं। और म्यूज़िक की बात करें तो फिल्म का म्यूज़िक भी काफ़ी अच्छा है और इस फिल्म में हमें एक सेटिस्फाइंग साउंड ट्रैक सुनने को मिलता है।
अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो फिल्म के लीड एक्टर arjun rampal एक बेहद काबिल एक्टर हैं और उन्होंने अपना रोल इतनी खूबसूरती से निभाया है कि शायद ही कोई दूसरा एक्टर इस रोल को इतने अच्छे से निभा पाता। और इस शानदार परफॉर्मेंस पे arjun rampal की जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है। और priyanka chopra ने भी अपने किरदार को अच्छे से निभाया और मेरे ख्याल से इस तरह के शार्प रोल्स उन पे काफ़ी सूट करते हैं और उनकी परफॉर्मेंस भी आउटस्टैंडिंग रही। इसके अलावा फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अपना अपना रोल बहुत शानदार तरीके से निभाया और आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी। ख़ास तौर पे saurabh shukla इस फिल्म में काफ़ी इंप्रेसिव नज़र आए। ओवरऑल देखा जाए तो yakeen एक वेल रिटन मूवी है जिसे एक मस्ट वॉच मूवी कहना भी गलत नहीं होगा। और ये मूवी arjun rampal के कैरियर की one of the best movie है जो मैं आप सबको हाईली रिकमेंड करूंगा। आप सब भी इस शानदार मूवी को ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मिस्ट्री थ्रिलर मूवीज़ देखना पसंद करते हैं तो ये मूवी आपको बेहद पसंद आएगी।